स्वागत है आपका Abhiclassesdoubt में। और आपका सवाल है कि मानव भूगोल की कौन सी संकल्पना प्रकृति की सर्वोच्चता में विश्वास करती है? प्रकृति की सर्वोच्चता का मतलब होगा कि प्रकृति जो है वही सर्वोच्च है, वही सबसे बड़ा है, वही शक्तिशाली है। प्रकृति का मतलब क्या होता है? प्राकृतिक, जिसे मानव नहीं बना सकता है वह सभी दुनिया में प्राकृतिक है। मानव क्या नहीं बना सकता है? तो मानव पहाड़ नहीं बना सकता है, मानव जो है धरती नहीं बना सकता है, मानव जल नहीं बना सकता है, मानव नदी नहीं बना सकता है। तो ये सभी क्या है? ये सभी प्राकृतिक चीजें हैं और इन्हें ही हम क्या मानते हैं? प्रकृति मानते हैं। और प्रकृति जो है सबसे बड़ा है। आज मानव तकनीक के मामले में इतना आगे निकल गया कि खुद को बड़ा समझने लगा है, बट प्रकृति हमेशा से ही बड़ी रही है, प्रकृति ही सर्वोच्च है। तो ये कौन सी संकल्पना है जो यह सिद्ध करता है कि प्रकृति जो है सर्वोच्च है? ये कौन सी संकल्पना है? पहला जो ऑप्शन है वह है पर्यावरणीय निश्चयवाद, दूसरा जो है संभववाद, और तीसरा है नव निश्चयवाद, और चौथा है प्रत्यक्षवाद। तो इस सवाल का सही जवाब है आपका पर्यावरणीय निश्चयवाद, एक नंबर। पर्यावरणीय निश्चयवाद ये वो संकल्पना है जिससे पता चलता है कि प्रकृति हमारी क्या है, सर्वोच्च शक्तिशाली है, प्रकृति के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता है। इस संकल्पना में प्रकृति ज्यादा शक्तिशाली होती है और मानव कमजोर अवस्था में होता है। वैसे प्रकृति धीरे-धीरे मानव उसे सीखता है और उसे लगता है कि हम उसमें कंट्रोल कर लिए हैं, और कुछ हद तक मानव उसमें जो है क्या कर लेता है, कंट्रोल पा लेता है। तो वो एक नया जो है एक नई संकल्पना है और इसके बाद इस तरह की संकल्पनाएं बनती रहती है। फिर जो है प्रकृति कमजोर होती है और मानव शक्तिशाली होता है, और फिर मानव कमजोर होता है, प्रकृति शक्तिशाली होती है। जैसे कि बीच में कोरोना काल आया था तो उसमें प्रकृति का प्रभाव ज्यादा था, मानव कुछ नहीं कर पा रहा था। तो इस तरह से आगे पीछे होते रहता है, ये आपको समझना है। ये कौन सी संकल्पना है? ये है पर्यावरणीय निश्चयवाद, जिसमें प्रकृति जो है ज्यादा शक्तिशाली होता है। तो यह था आपके सवाल का जवाब, और ऐसे ही सवालों के जवाब के लिए Subscribe कीजिए Abhi classes.